Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर क्लास सेवन की old NCERT world geography चल रही है। आज आपका इसी क्रम में चैप्टर नंबर नाइन है। यहाँ पर हम लोग कनाडा देश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर स्क्रीन पर उत्तर अमेरिका महाद्वीप का मैप दिया गया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, कनाडा जो है उत्तर अमेरिका महाद्वीप के उत्तरी भाग में अवस्थित है। कनाडा जो है उत्तर अमेरिका में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश होने के साथ साथ रूस के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है, जैसा कि हम पहले से पढ़ चुके हैं। यानी कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। इसके अलावा दुनिया में बात करें तो दुनिया में रूस के बाद ये दूसरा बड़ा देश है। कनाडा में जो है अलास्का और ग्रीनलैंड रीजन जो है सम्मिलित नहीं है। अलास्का वाले रीजन पर यूएसए का उत्तराधिकार है और वहीं ग्रीनलैंड वाले रीजन पर डेनमार्क का उत्तराधिकार है। कनाडा की तटरेखा बहुत ही दंतुरित है। देखिए साइड में आप देखेंगे कनाडा की जो तटरेखा है काफ़ी ज़्यादा दंतुरित है। दंतुरित का मतलब कटी छटी है, सीधी तटरेखा नहीं है। जैसे यूएसए की तटरेखा सीधी सीधी है, उस तरह की तटरेखा नहीं है, बहुत ज़्यादा कटी छटी तटरेखा है। इसका भौगोलिक विस्तार उत्तरी क्षेत्र में आर्कटिक महासागर, देखिए इसके उत्तर में जो आर्कटिक महासागर पड़ता है, पूर्वी क्षेत्र में अटलांटिक महासागर यानी पूर्व में यहाँ पर अटलांटिक महासागर है, और पश्चिमी क्षेत्र में उत्तरी प्रशांत महासागर तक इसका विस्तार है, यानी इस साइड में उत्तरी प्रशांत महासागर तक इसका विस्तार है। उनचास डिग्री अक्षांशीय रेखा संयुक्त राज्य अमेरिका से इसकी दक्षिणी सीमा निर्धारित करती है। देखिए यूएसए की दक्षिणी सीमा जो है उनचास डिग्री अक्षांशीय रेखा निर्धारित करती है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार ये पूछा गया है कि कनाडा और यूएसए की सीमा कौन सी अक्षांशीय रेखा निर्धारित करती है। ये उनचास डिग्री अक्षांशीय रेखा निर्धारित करती है। इसके भौतिक लक्षणों की बात करते हैं तो देखिए कनाडा को भी तीन प्रमुख भौतिक भागों में बांटा जा सकता है। इसमें कैनेडियन शील्ड आ जाती है, आंतरिक मैदान है और कॉल्डेरा प्रदेश है। तो सबसे पहले बात करेंगे कैनेडियन शील्ड की। कैनेडियन शील्ड का विस्तार कहाँ से लेकर कहाँ तक है? देखिए कैनेडियन शील्ड जो है कनाडा के उत्तरी भाग में स्थित कठोर चट्टानों से निर्मित एक पठारी क्षेत्र है और ये कनाडा का प्राचीनतम भौतिक लक्षण वाला क्षेत्र है। यानी ये जो रीजन आप देख पा रहे हैं पूरा कैनेडियन शील्ड वाला रीजन है। तो ये जो है एक पठारी क्षेत्र है और ये कनाडा का प्राचीनतम भौतिक लक्षण वाला क्षेत्र भी है। देखिए समय के साथ साथ इसका अवक्षय अववर्धन हुआ है, जिसकी वजह से इसकी ऊंचाई भी है घट गई है। इसकी उत्तरी भाग यानी इसका जो उत्तरी भाग है प्राय वर्ष भर हिम और बर्फ से ढका रहता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं ऊपर से यहाँ से आर्कटिक वृत्त जा रहा है, तो आर्कटिक वृत्त जाने की वजह से इसका जो उत्तरी वाला भाग है पूरे साल बर्फ और हिम से ढका रहता है। वहीं इसके दक्षिणी भाग में शंकुधारी वृक्षों वाले वन हैं, यानी दक्षिणी वाले जो इसकी भाग है इसकी जलवायु कैसी है? इसकी जलवायु जो है टैगा वाली जलवायु है, जिसमें यहाँ पर शंकुधारी वन यहाँ पे मिलते हैं। इस प्रदेश में अनेक झीलें और दलदल हैं, लेकिन यहाँ पर खेती करना संभव नहीं है। देखिए यहाँ पर यहाँ की ज़मीन तो उपजाऊ है, दक्षिणी क्षेत्र की ज़मीन तो उपजाऊ है, लेकिन चूंकि अनेक झीलें और दलदल हैं यहाँ पर, तो इस वजह से यहाँ पर खेती करना संभव नहीं है।
कनेडियन शील्ड जो है ये धातु खनिजों से जैसे सोना, चांदी और निकल के मामले में काफ़ी ज़्यादा संपन्न है। इस शील्ड के दक्षिण और दक्षिण पूर्व में ग्रेट लेक्स और सेंट लॉरेंस नदी की निम्न भूमियाँ हैं। यानी आप देख पा रहे हो इसके दक्षिण में और दक्षिण पूर्व में यहाँ पर ग्रेट लेक्स हैं और सेंट लॉरेंस नदी की जो निम्न भूमियाँ हैं ये काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ क्षेत्र है। ग्रेट लेक्स के आसपास अनेक डेयरी फार्म और फलों के बगीचों का विकास किया गया है। जैसा कि मैंने बताया था कि जो ग्रेट लेक्स वाला रीजन है और सेंट लॉरेंस नदी की जो निम्न भूमियाँ हैं ये काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ रीजन है। इसी वजह से यहाँ पर डेयरी फार्म वगैरह हैं, खेती के बागान वगैरह जो हैं ये सब लगाए गए हैं। इसी ग्रेट लेक्स के आसपास कनाडा की अधिकांश जनसंख्या का संकेंद्रण है, यानी यहीं के आसपास जो है कनाडा की अधिकांश जनसंख्या निवास भी करती है। इसी कनेडियन शील्ड में शील्ड से सेंट लॉरेंस नदी का प्रवाह होता है, जो कि संसार के व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्गों में से एक है। जैसा कि आपको पता ही होगा कि सेंट लॉरेंस नदी जो है ऑन्टेरियो झील से निकलती है और अटलांटिक महासागर में अपना जल गिराती है और ये जो है संसार का सबसे व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग भी है। शील्ड के पूर्व में लेब्राडोर प्रायद्वीप के पठार हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं शील्ड के पूर्व में जो है लेब्राडोर प्रायद्वीप है इस साइड में, ठीक है, इसके पठार यहाँ पर हैं। ये पठार जो है वास्तव में अपलेशियन पर्वतों के ही विस्तार हैं, यानी लेब्राडोर प्रायद्वीप के पठार जो है वास्तव में अपलेशियन जो पर्वत है उसी के विस्तार यहाँ पर हैं ये। इसके बाद बात करेंगे आंतरिक मैदान की, यानी इस साइड की बात करेंगे आंतरिक मैदान की। तो कनाडा के आंतरिक मैदान जो हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घासों से आच्छादित हैं। इन्हें प्रेरी के नाम से जाना जाता है, यानी कि यहाँ के जो मैदान है आंतरिक मैदान है, यहाँ पर शीतोष्ण कटिबंधीय घास वाले मैदान है जिन्हें प्रेरी के नाम से जाना जाता है। ये मैदान जो है प्राय समतल हैं, लेकिन रॉकी पर्वतों की ओर इनकी ऊंचाई धीरे धीरे बढ़ती जाती है। यानी इस साइड में जैसे जैसे आप बढ़ेंगे रॉकी पर्वतों की साइड में तो यहाँ पर इनकी ऊंचाई जो है बढ़ती जाती है। ये मैदान जो है काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ हैं। प्रेरी के जो मैदान है गेहूं की उपज के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, यानी कि जो आंतरिक मैदान है यहाँ पर गेहूं की खेती सर्वाधिक की जाती है। प्रेरी के मैदानी क्षेत्र में गेहूं की जो सबसे बड़ी मंडी है ये विनीपेग है, यानी ये विनीपेग में अवस्थित है। जैसे आप देख पा रहे हैं विनीपेग जो है ये इस विनीपेग में गेहूं की सबसे बड़ी मंडी है, दुनिया के गेहूं की सबसे बड़ी मंडी विनीपेग में अवस्थित है कनाडा में, ऐसा बोला जाता है। प्रेरी से सटे हुए जो भाग हैं इनमें पशुपालन भी होता है। इसके अलावा यह कुछ खनिज संसाधनों जैसे सोना, पेट्रोलियम और कोयला में भी ये क्षेत्र संपन्न है। इसके बाद आ जाता है पश्चिमी कॉर्डिलेरा प्रदेश, यानी ये वाला जो रीजन है पश्चिमी कॉर्डिलेरा वाला, ये रीजन आ जाता है। तो कॉर्डिलेरा प्रदेश में कनाडा के पश्चिमी भाग में पर्वत श्रेणियां और पठार ये सम्मिलित हैं। पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम से, यानी इस साइड से इस साइड में आप जैसे जैसे जाएंगे तो पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम से रॉकी पर्वत, ऊंचे पठार और फिर तटीय श्रेणियां हैं। यहाँ पहले आपका रॉकी पर्वत पड़ेगा, फिर यहाँ पर ऊंचे ऊंचे पठार हैं, इसके बाद फिर आपकी जो तटीय पर्वत श्रेणी है तो ये पड़ेगी यहाँ पर। ये प्रदेश जो है वन संसाधनों, खनिजों और जल विद्युत में काफ़ी ज़्यादा संपन्न है।
यहाँ की जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की बात की गई है कि यहाँ की जलवायु कैसी है और प्राकृतिक वनस्पति कैसी है। जैसा कि अभी हम देख चुके हैं, कनाडा और यूएसए की जो सीमा निर्धारित करने वाली अक्षांशीय रेखा है वो उनचास डिग्री अक्षांशीय रेखा है, यानी कनाडा का विस्तार जो है उनचास डिग्री के ऊपर है, यानी पचास डिग्री उत्तरी अक्षांश से इसका विस्तार स्टार्ट हो जाता है। तो कनाडा का अधिकांश जो भाग है पचास डिग्री उत्तर अक्षांश के उत्तर में पड़ता है। इसी वजह से यहाँ पर शीत ऋतु लंबी और बहुत ही ठंडी होती है, क्योंकि ये जो हिस्सा है इसका ध्रुव के निकट आ जाता है। इसी वजह से यहाँ पर शीत ऋतु काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है, काफ़ी ज़्यादा ठंडी होती है। कनाडा का उत्तरी भाग सामान्यतः हिम और बर्फ से ढका रहता है, यानी ये वाला जो भाग है ये हिम से और बर्फ से ढका रहता है। शीत ऋतु में उत्तर में ठंडी पवनें चलती हैं। यहाँ पर चलने वाली ठंडी हिमयुक्त पवन को बर्फानी तूफान कहा जाता है, क्योंकि ये रीजन जो है ध्रुव के निकट है, इसी वजह से यहाँ पर ठंडी हिमयुक्त बर्फानी पवन चलती है, बर्फान जिन्हें बर्फानी तूफान कहते हैं। कनाडा के प्रशांत महासागर के तट पर तापमान में उतार चढ़ाव यहाँ पे कम होता है, यानी कि कनाडा का जो प्रशांत महासागर तट है यहाँ का जो तापमान है यहाँ पर उतार चढ़ाव जो है ना के बराबर होता है, कम होता है। उसके कई सारे रीजन हैं। तो यहाँ पर बताया गया है क्यों कम कम होता है कि यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु जो है शीतल होती है और शीत ऋतु जो है मृदुल होती है। रीजन बताया गया है कि ऐसा क्यों होता है। पहली बात तो यहाँ पर जो है उत्तरी प्रशांत प्रवाह है जो कि गर्म प्रवाह है, इसकी वजह से यहाँ पर जलवायु में बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को नहीं मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ के तटीय भाग जो है उत्तरी प्रशांत प्रवाह की वजह से गर्म रहते हैं, कॉन्स्ट रहते हैं। यानी यहाँ बताया गया इसका कारण है उत्तरी प्रशांत प्रवाह जो यहाँ के तटीय भागों को कॉन्स्ट रखता है, गर्म रखता है। इसके अलावा यहाँ पर इस रीजन में जो पछुआ पवन है, पश्चिमी पवन है, उनसे इस क्षेत्र में अच्छी खासी वर्षा भी होती है। इसी वजह से जो कनाडा का पश्चिमी रीजन है, पश्चिमी भाग है, यहाँ की जलवायु में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं होता है, तापमान में यहाँ के उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा नहीं होता है। अब देखिए बताया गया है कनाडा का जो उत्तरी वृक्षविहीन क्षेत्र है ये टुंड्रा कहलाता है। जहाँ पर जो ध्रुवीय जलवायु वाली रीजन है, जहाँ पर ध्रुवीय जलवायु पाई जाती है, पूरी तरह से बर्फ जमी रहती है, हिम से ढका हुआ क्षेत्र है, तो ये पूरा क्षेत्र जो है टुंड्रा कहलाता है। यह इस देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग एक चौथाई भाग में फैला हुआ है। टुंड्रा प्रदेश के दक्षिण में, टुंड्रा के दक्षिण में इस साइड में बात हो रही है, टुंड्रा प्रदेश के दक्षिण में शंकुधारी वनों की विस्तृत पेटी है जिसे टैगा कहा जाता है। और टैगा जो है कनाडा के कुल क्षेत्रफल के चालीस प्रतिशत भाग को घेरे हुए हैं। टैगा के दक्षिण पश्चिमी भाग में पॉपुलर जाति के वृक्षों की प्रधानता है, यानी टैगा का जो दक्षिण पश्चिमी का मतलब क्या हो गया, देखिए फिर से डिवाइड कर दिया हूँ, ये वाला रीजन हो गया इस साइड में। तो टैगा के दक्षिण पश्चिमी भाग में जो पॉपुलर जाति के वृक्ष हैं इनकी प्रधानता है। जो प्रेरी की घास भूमियाँ हैं ये सुपीरियर झील से लेकर रॉकी पर्वत की जो गिरिपद हैं, गिरिपद पहाड़ियाँ यहाँ तक फैली हुई हैं। यानी कि जो प्रेरी की घास भूमियाँ हैं वो यहाँ से स्टार्ट होकर रॉकी पर्वत के जो गिरिपद हैं यहाँ तक ये घास भूमियाँ ये फैली हुई हैं। यहाँ पे मैंने देखिए ड्रॉ कर दिया है ताकि आप समझ पाएँ। इन घास भूमियों के अधिकतर क्षेत्र में खेती की जाने लगी है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा उपजाऊ रीजन है और यही एकमात्र ऐसा रीजन है जो कि बर्फ से ढका हुआ नहीं है, इसी वजह से यहाँ पर खेती की जाती है।
एग्रीकल्चर की बात करें तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, क्षेत्रफल के मामले में कनाडा जो है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है, लेकिन इसकी जो अधिकांश भूमि है वो बर्फ से ढकी हुई है, इसी वजह से खेती करने के ये योग्य नहीं है। केवल दक्षिणी हिस्से में ही खेती यहाँ पर होती है, तो कृषि के लिए बहुत कम भूमि यहाँ पर बचती है। तो बताया गया है कनाडा के क्षेत्रफल का केवल सात फीसद भाग ही कृषि के योग्य है और कनाडा की लगभग अस्सी प्रतिशत कृषि भूमि जो है प्रेरी प्रदेश में है। जैसा कि अभी मैंने बताया था, प्रेरी प्रदेश जो है यहाँ पे रॉकी माउंटेन के गिरपास से लेकर जो सुपीरियर लेक है यहाँ तक फैला हुआ है, तो अस्सी प्रतिशत खेती जो है इसी रीजन में की जाती है। गेहूं जो है कनाडा की प्रमुख फसल है और कनाडा जो है संसार में गेहूं का एक अग्रणी निर्यातक देश भी है, यानी कनाडा इतना ज़्यादा गेहूं उपजाता है कि वो अपनी डिमांड भी पूरी कर लेता है और एक्सपोर्ट भी कर देता है। जौ, जई, राई और तोरिया यानी काली सरसों कनाडा की अन्य महत्वपूर्ण फसलें हैं। आगे बताया गया है यहाँ पर नोवा स्कोशिया में सेब के बड़े बड़े बाग हैं। देखिए यहाँ का एक रीजन है, एक यहाँ पर एक क्षेत्र है नोवा स्कोशिया, ये आप देख पा रहे होंगे, ये नोवा स्कोशिया है, ठीक है। तो नोवा स्कोशिया में सेब के बड़े बड़े यहाँ पर बाग हैं। प्रेरी क्षेत्र के शुष्क भागों में विशेष रूप से रॉकी पर्वतों की ओर पशुपालन एक प्रमुख व्यवसाय है, यानी शुष्क जो पर्वत हैं यहाँ पर पशुपालन किया जाता है। पशुपालन जो है मांस के लिए यहाँ पर किया जाता है। सेंट लॉरेंस नदी की घाटी और ग्रेट लेक्स के आसपास के क्षेत्रों में दुधारू पशु पाले जाते हैं, यानी वहीं सेंट लॉरेंस नदी की जो घाटी है और ग्रेट लेक्स वाला रीजन है यहाँ पर जो दुधारू पशु पाले जाते हैं और वहीं रॉकी माउंटेन का जो पर्वतीय इलाका है यहाँ पर मांस वाले पशु पाले जाते हैं जिनसे मांस प्राप्त किया जाता है। वन व्यवसाय की बात करें कि यहाँ पर वन भी जो है अच्छे खासे वन है, तो कनाडा के बहुत बड़े भाग पर शंकुधारी वन पाए जाते हैं। लुगदी और कागज जो है इन वनों के महत्वपूर्ण उत्पाद हैं। कनाडा का जो मॉन्ट्रियल शहर है, मॉन्ट्रियल शहर कागज उद्योग का प्रमुख केंद्र है और कनाडा जो है अखबारी कागज के उत्पादन में विश्व में अग्रणी है। देखिए कनाडा के कागज उत्पादन की बात करें तो कनाडा जो है विश्व में कागज उत्पादन के मामले में पांचवें स्थान पर आता है। कनाडा के वनों में काम करने वाले लोगों को लंबरजैक कहा जाता है। यानी कनाडा के जो वन है, यहाँ पर जो शंकुधारी वन है, शंकुधारी वनों में जो लकड़ी काटने वाले लकड़हारे होते हैं उनको लंबरजैक कहते हैं। तो लकड़ी काटना जो है यहाँ के लोगों का प्रमुख व्यवसाय है। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग लंबे लंबे शंकुधारी वृक्षों को काटते हैं, उनकी टहनियों को हटा देते हैं और उन्हें लट्ठों में या खंभों में बदल देते हैं। उसके बाद ये लोग क्या करते हैं, जो भी नदियाँ वगैरह होती हैं उन नदियों में लट्ठों को डाल देते हैं। जैसे ही नदियाँ पिघलती हैं तो नदियों के पिघलने के साथ साथ क्या होता है, लट्ठे भी बहकर जो है आगे गंतव्य तक पहुंच जाते हैं और आगे फिर यहाँ पर जो भी इनकी फैक्ट्रियाँ वगैरह लगी हुई हैं वो फैक्ट्रियाँ इन लट्ठों को नदी में से निकाल लेती हैं और ऐसे करके उनसे कागज़ या लुगदी बना देती हैं। मत्स्यन की बात करें यानी यहाँ पर फिशरीज की बात करें तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि यहाँ पर ग्रांड बैंक भी है और ग्रांड बैंक जो है मछलियों के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है।
तो न्यू फाउंडलैंड द्वीप के समीप गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा और लेब्राडोर की ठंडी जलधारा आकर मिलती है, जिससे प्लैंकटन का निर्माण होता है। प्लैंकटन का मतलब प्लवक का निर्माण होता है और प्लवक जो है मछलियों का भोजन होता है। इसे खाने के लिए बहुत बड़ी संख्या में मछलियाँ यहाँ पर एकत्रित होती हैं। इसी वजह से यहाँ पर जो है अच्छी खासी मात्रा में जो है मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो रीजन आप देख पा रहे हैं, ये न्यू फाउंडलैंड और लेब्राडोर वाला रीजन है, ये वाला रीजन है। इस साइड से जो है लेब्राडोर की जो ठंडी जलधारा ये आ रही है और इस साइड से जो है गर्म जलधारा जो है गल्फ स्ट्रीम की वो आ रही है। तो दोनों यहाँ पर मिलती हैं। इनके मिलने की वजह से यहाँ प्लैंकटन बनते हैं और यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में मछलियाँ इन्हें खाने के लिए एकत्रित होती हैं और इसी वजह से मछुआरे यहाँ पर सबसे ज़्यादा मछलियाँ पकड़ते हैं। तो यहाँ का एक ग्रैंड बैंक जो है मछलियों को पकड़ने हेतु प्रमुख स्थान के रूप में प्रसिद्ध है। खनिज और शक्ति संसाधन की बात करें तो खनन जो है कनाडा का महत्वपूर्ण उद्योग है। Asbestos, nickel, potash, uranium, molybdenum, चांदी, जिप्सम, गंधक, तांबा, टाइटेनियम, प्लेटिनम, कोबाल्ट, सोना और लौह अयस्क जो है कनाडा में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं। हालांकि कनाडा में बॉक्साइट नहीं मिलता है। कनाडा जो है अपने एल्यूमिनियम कारखानों के लिए बॉक्साइट का अन्य देशों से आयात करता है। एस्बेस्टस की बात करें तो देखिए एस्बेस्टस जो है एक रेशेदार खनिज है। इससे जो है अग्निरोधक वस्तुएं बनाई जाती हैं। ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है कि अग्निरोधक वस्तुएं किससे बनाई जाती हैं, ये एस्बेस्टस से बनाई जाती हैं। यहाँ पर यूरेनियम उत्पादन की बात करें तो कनाडा विश्व में यूरेनियम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। देखिए यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक जो है कजाकिस्तान है। कजाकिस्तान के बाद सेकंड नंबर पर जो है कनाडा का स्थान आता है। कनाडा के ऑन्टेरियो में सोना और डावसन सिटी में जो है चांदी का उत्पादन होता है। कनाडा की सुलिवान खान जो है विश्व की सबसे बड़ी सीसा जिंक की खान है। ये प्रश्न भी पीसीएस एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो ये भी कई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ वो आप लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ की जो सुलिवान खान है विश्व की सबसे बड़ी सीसा जिंक की खान है। लेब्राडोर क्यूबेक सीमा पर कनाडा का सबसे बड़ा लौह अयस्क निक्षेप पाया जाता है। देखिए मैं दिखा दे रहा हूँ लेब्राडोर और क्यूबेक की सीमा। देखिए ये जो है ये लेब्राडोर है साइड में ये वाला, ठीक है, और ये क्यूबेक है, ठीक है, ये क्यूबेक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्यूबेक, इस साइड में लेब्राडोर। तो लेब्राडोर क्यूबेक की सीमा में यहाँ पे सबसे बड़ा लौह अयस्क निक्षेप पाया जाता है। सडबरी की जो खान है ये निकेल उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई है कि सडबरी की खान किसके लिए फेमस है, निकेल उत्पादन के लिए। कनाडा का अल्बर्टा जो है पेट्रोलियम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। नहीं, कनाडा का जो अल्बर्टा है ये पेट्रोलियम उत्पादन के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। यहाँ इसके कुल उत्पादन का नब्बे फीसद भाग प्राप्त होता है। वुड बफेलो नेशनल पार्क जो है कनाडा के अल्बर्टा में ही स्थित है।
विंडसर शहर को कनाडा का डेट्रॉइट, डेट्रॉइट का मतलब जानते हैं यूएसए का डेट्रॉइट, यहाँ पर सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ बनाई जाती हैं। तो विंडसर शहर को कनाडा का डेट्रॉइट और हैमिल्टन को कनाडा का बर्मिंघम कहा जाता है। देखिए बर्मिंघम जो है यूके का शहर है, यानी यूके का यूनाइटेड किंगडम का शहर है, और बर्मिंघम जो है अपने लौह इस्पात उद्योग के लिए काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ का जो है विंडसर शहर है, विंडसर शहर जो है गाड़ी उत्पादन में, कारों के उत्पादन में, और हैमिल्टन शहर जो है लौह इस्पात के निर्माण के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। कोयला जो है प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर के तटीय प्रदेशों के कई क्षेत्रों से निकाला जाता है। आगे यहाँ पर नियाग्रा वाटरफॉल की बात की गई है कि नियाग्रा जलप्रपात जो है संयुक्त राज्य और कनाडा दोनों के लिए जल शक्ति का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। पॉपुलेशन की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम देखें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से कनाडा जो है भारत से तीन गुना बड़ा है, लेकिन इसकी जो कुल जनसंख्या है तीन करोड़ सत्तासी लाख है। कनाडा में जो जनसंख्या का घनत्व है चार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम निकल कर आता है। देखिए यहाँ पर जनसंख्या का जो वितरण है बहुत ही ज़्यादा असमान है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। उत्तरी क्षेत्र पूरा यहाँ पर ध्रुवीय जलवायु से प्रभावित है। उत्तरी क्षेत्र में जनसंख्या बहुत ही ज़्यादा विरल है। देश की लगभग अस्सी फीसद जनसंख्या जो है कनाडा की दक्षिणी सीमा के साथ साथ फैली तीन सौ किलोमीटर से भी कम चौड़ी पट्टी में रहती है, यानी इस पट्टी में रहती है। तीन सौ किलोमीटर से कम चौड़ी जो पट्टी है, इस पट्टी में देश की अधिकांश जनसंख्या अस्सी परसेंट से ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पे निवास करती है। कनाडा की तीन चौथाई से भी अधिक जनसंख्या नगरों में रहती है। टोरंटो जो है कनाडा का सबसे बड़ा नगर है। यह ग्रेट लेक्स पर स्थित सबसे अधिक व्यस्त पत्तनों में से एक है। मॉन्ट्रियल और वैंकूवर जो है यहाँ के अन्य प्रमुख नगर हैं। ओटावा जो है ये कनाडा की राजधानी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ओटावा जो है कनाडा की राजधानी है। परिवहन की बात करें तो जैसा कि आप लोग जानते हैं इसने अपने देश में बेशक यहाँ पर विपरीत परिस्थितियाँ हैं, जलवायु अनुकूल नहीं है, फिर भी यहाँ पर इन्होंने अपने देश के डेवलपमेंट के लिए यहाँ पे परिवहन के लिए चाहे रेल लाइन हो, सड़कें हों, ये प्रॉपर तरीके से बनाई हैं। तो कनाडा में जो है दो पार महाद्वीपीय रेल मार्ग हैं। इनमें से एक रेल मार्ग जो है कनेडियन पैसिफिक रेलवे है, जो न्यू ब्रंसविक के सेंट जॉन्स नामक नगर से प्रशांत महासागर के तट पर स्थित वैंकूवर तक जाता है। यानी कि ये प्रशांत महासागर के तट पर जो वैंकूवर है, ये वैंकूवर आप देख पा रहे होंगे, तो ये वैंकूवर तक यहाँ जाता है। ये दूसरा रेल मार्ग जो है कनेडियन राष्ट्रीय रेल मार्ग है, यह नोवा स्कोशिया के हैलीफैक्स नगर से ब्रिटिश कोलंबिया के प्रिंस रूपर्ट नगर को ये जोड़ता है। इसके अलावा यहाँ पे हाईवे है, तो ट्रांस कनाडा हाईवे लगभग छियानवे सौ किलोमीटर लंबा है और यह दोनों महासागरों के तट को जोड़ता है, यानी कि प्रशांत महासागर के तट को अटलांटिक महासागर के तट से ये जोड़ता है। कनाडा के उत्तरी भागों में वायुयान उतरने के लिए पहियों के स्थान पर बर्फ पर फिसलने वाली तख्तियों का उपयोग करते हैं और ऐसे वायुयानों को स्की वायुयान कहते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं इसका उत्तरी भाग पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ है, तो यहाँ पर कोई पट्टी वगैरह, कोई जैसे लैंडिंग की पट्टी वगैरह बनाई जाती है, रनवे वगैरह बनाया जाता है, उसको नहीं बनाया जा सकता है। अगर वहाँ पे पहियों की मदद से उतरेंगे तो क्या होगा, वायुयान फिसल जाएगा। तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या है, वायुयानों में एक प्रकार की इसकी बनाई जाती है जिसकी वजह से वो वायुयान बर्फ पर उतर सकें। तो ये लोग चाहे बर्फ की जमी हुई झीलें हों, बर्फ के जमे हुए समतल मैदान हो, वहाँ पर वायुयान की इस तरह से लैंडिंग कराते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए आज की बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।